S.R.S. Statistical Report 2020 के डेटा से एक बहुत ही अच्छी खबर सामने आ रही है इस रिपोर्ट के मुताबिक भारत ने एक new welcome trend को अपना लिया है जी हाँ आखेकर इंडिया की female infant mortality rate same level पे आ गई है as that of male infant mortality rate भारत की इस मामले में reputation काफी खराब थी जिसे एक लौती एक ऐसी country बताया जा रहा था जहां जादातर एक साल की उमर से कम वाली girls की death जादा witness की जाती थी then boys अभी पूरे भारत वर्ष के infant mortality rate के आंक्रे male IMR और female IMR दोनों आ गए हैं 28 per thousand children पर हाला की अभी भी देश के कुछ ऐसे states हैं जहांपर girls infant mortality rate, boys infant mortality rate से जादा है और कुछ ऐसे states भी हैं जैसे की 36 गर्ड जहांपर ये gap घटने की जगा बढ़ गया है पर अधिकतर जगाओं पर positive trend देखने को मिल रहे हैं और इतना ही नहीं कुछ state में तो trend reverse हो गया है ये काफी welcome news है specially in a country like India जहांपर female infanticide जैसे अपराद भी देखे जाते हैं वक्त आ चला है कि male और female child को बराबरी से देखा जाए और gender equality को सही माइने में अपनाया जाए साथ ही उम्मीद ये करते हैं कि अभी इंडिया की जो IMI double digits में है वो घट के जल्द ही single digit में आ जाएगी ये थी the true hunt channel की report ऐसी और खबरे देखने के लिए देखते रहिए the true hunt देखते रहिए the true hunt for the people by the people